नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित, स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई वीडियो में। आज मेरे दिमाग में एक और खुरापात चल रही है गाड़ी की चाबी को लेकर के। एक्चुअली मैं अभी रिसेंटली कहीं गया हुआ था और मुझे मतलब आ, मन में ये डर चल रहा था कि कहीं गाड़ी की चाबी अंदर ना रह जाए। अब tata tiago में पर्सनली सेंट्रल लॉकिंग आती है और इस वाले वीडियो को आप उन सारी कारों से रिलेट कर सकते हैं जिनमें कुछ इस तरीके की चाबी आती है और साथ में सेंट्रल लॉकिंग भी आती है। तो ये चाबी जिस गाड़ी में सेंट्रल लॉकिंग आती है उसमें अंदर रह पाती है या नहीं रह पाती है, और साथ ही साथ किन कंडीशन में आप गाड़ी को चाबी के अंदर भूल सकते हैं, गाड़ी चाबी के अंदर होने पर लॉक होती है या नहीं, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। इससे पहले मेरे पास बोलेरो पिकअप थी, उसमें सेंट्रल लॉकिंग जैसी कोई चीज़ आती नहीं थी और उसमें एक दो बार मेरे से अंदर छूट गई और समस्या इतनी हो जाती है भाई, मैं जानता हूँ इस चीज़ को बहुत बेकार लगता है, मतलब कि ऐसा लगता है क्या करें कैसे करें, कुछ भी करके बस चाबी मिल जाए हमारी और जान में जान आए। सो हम सारी चीज़ें देखते हैं। सबसे पहले तो आप देख सकते हैं इस वाली गाड़ी में आपको कुछ इस तरीके के ये देखने को मिलते हैं। हालांकि नई वाली जो tiago है उसमें वो यहाँ पर दे दिया गया है आपको डोर के पास, यहाँ पर डोर के पास आपको दे दिया गया है स्विचेस, जिससे आप डोर्स को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूं, जब जैसे आप इसे डाउन करेंगे तो आपका जो इस साइड का ये वाला जो हुक है ये भी डाउन हो जाएगा। जैसे मैंने ओपन किया, ये भी ऊपर हो गया, ये भी नीचे हो गया। इस तरीके से जो चारों डोर के हुक्स हैं वो ऊपर नीचे होते हैं। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ़िलहाल इस समय ये जो गेट है ये मेरा अनलॉक है। अब मैं इसे लॉक कर देता हूँ और ये हमने चाबी से हमारा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑन कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लगी है गाड़ी में चाबी। जैसे ही मैं गाड़ी की चाबी को बाहर निकालता हूँ, ये आप देख सकते हैं ये अनलॉक हो जाता है। एक बार और मैं आपको करके बताता हूँ। मैंने इसे लॉक किया और ये मैंने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को ऑन किया, ये देख सकते हैं, और जैसे ही मैं चाबी को निकालूंगा अनलॉक हो गया। सो ये सेंट्रल लॉकिंग का फीचर है। अब एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, वो क्या है कि ये गाड़ी है, हमने बा, हम बाहर निकल गए गाड़ी में से, अंदर कोई भी नहीं है, चारों डोर जो है लॉक्ड हैं। अब मैं गाड़ी को फुल्ली लॉक कर देता हूँ। देख सकते हैं आपने यहाँ पे जो इंडिकेटर्स हैं वो ब्लिंक कर गए और उसके बाद मैं गाड़ी को अनलॉक करता हूँ। गाड़ी को मैंने अनलॉक कर लिया। थर्टी सेकेंड लेगी गाड़ी गिन के, थर्टी सेकेंड एकदम एक्यूरेट, और गाड़ी अपने आप लॉक हो जाएगी। मैं आप लोगों के सामने इसे जो अनलॉक किया है वो मैंने अभी छोड़ दिया है। ये देखिए, मैं कोई भी बटन नहीं दबा रहा हूँ, चाबी मेरे हाथ में है। थोड़ा सा वेट करिए, आपको गाड़ी खुद लॉक होती हुई दिख जाएगी।
ये देखिए दो बार इंडिकेटर चल गए, मैंने कोई बटन वगैरह प्रेस नहीं करी, गाड़ी अपने आप ही लॉक हो गई। सो दोस्तों, क्या यहाँ पर ये जो ऑटोमेटिक लॉक वाला फीचर है ये अगर गाड़ी की चाबी अंदर रह जाती है तब काम करेगा? ये आपको मैं कंफ्यूजन क्लियर करता हूँ। तो फॉर एग्जांपल अगर आपकी गाड़ी की चाबी बाहर है तब तो आप अंदर फेंकने वाले हैं नहीं, और अगर अंदर है तो ये गाड़ी लॉक आप कैसे कर पाएंगे? सो पहली दूसरी दो सिचुएशन तो ये हो गई, और तीसरी सिचुएशन ये होती है कि जैसे मैंने ये गाड़ी को लॉक कर दिया, अब मैंने गाड़ी को अनलॉक कर दिया और अब मैंने चाबी को अंदर भूल गया। फॉर एग्जांपल ये मैंने आपके सामने रख दी चाबी और ये मैंने गेट लगा दिया। सो, अब ये गाड़ी जो तीस सेकंड में अनलॉक अनलॉक होने के बाद ऑटोमेटिकली लॉक हो रही थी वो नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि इसका एक बार डोर खुल चुका है। एक बार अगर कोई सा भी डोर आपका चारों में से खुलता है अनलॉक होने के बाद तो गाड़ी ऑटोमेटिकली लॉक नहीं होती है। अगर आपका डोर नहीं खुलता है तब आपकी गाड़ी तीस सेकंड बाद ऑटोमेटिकली लॉक हो जाती है। सो, ये चीज़ें मैंने बता दी। इसके सेंट्रल लॉकिंग से जुड़े हुए कुछ फीचर्स थे जो कि गाड़ी को लॉक और अनलॉक करते हैं ऑटोमेटिकली और जिस तरीके से ये कंट्रोल होती है। अब हम क्या करेंगे कि गाड़ी लॉक होती है या नहीं होती है वो चीज़ हम टेस्ट करेंगे। देख सकते हैं आप गाड़ी के अंदर अभी भी अभी कोई भी नहीं बैठा हुआ है, एकदम खाली है। और अब हम क्या करते हैं कि देख लेते हैं कि गाड़ी किन किन कंडीशंस में गाड़ी की जो चाबी है अंदर रह सकती है या रह भी सकती है नहीं रह सकती है। तो सबसे पहले मैं गाड़ी को लॉक कर देता हूँ और ये मैंने चाबी रख दी अंदर। यहाँ पर अगर मैं इस वाले डोर को लॉक करूँ, देख सकते हैं आप, जैसे ही मैं इसे नीचे की तरफ दबा रहा हूँ ये अपने आप ऊपर आ जा रहा है। अगर मेरा डोर खुला है तो गाड़ी लॉक नहीं हो रही है, ठीक है, गाड़ी लॉक नहीं हो रही है। सो गाड़ी की चाबी मेरी अंदर है। अब इसे हम कैसे लॉक कर सकते हैं? पैसेंजर साइड के तीनों डोर अगर लॉक हो भी जाते हैं तब भी आपका जो ड्राइवर साइड का जो डोर है वो लॉक ही रहेगा। अब हम एक बार, जैसे ये वाला डोर खुला है अभी, चाबी मेरी गाड़ी के अंदर ही है अभी, ये मैंने लॉक कर दिया। अब आप देख सकते हैं, एक मिनट में तो खोल के दिखा रहा हूँ, ये डोर नहीं खुल रहा है अभी। ये वाला डोर भी हम लॉक कर देते हैं, ये भी नहीं खुल रहा है। ये ये वाला डोर अभी भी ये भी खुला हुआ है, इसे भी हम लॉक कर देते हैं, ये भी नहीं खुल रहा है। अब हम देखते हैं कि जो चाबी गाड़ी के अंदर है, ये जो फाइनल बचा हुआ डोर है ये लॉक होता है या नहीं होता है। इसे मैं नीचे करूँगा, ये देखिए ये फट से ऊपर हो जाता है और होता सो होता है, साथ ही साथ <laughs> ये वाला डोर भी इसके साथ अनलॉक हो जाता है। तो मतलब कोई भी गुंजाइश नहीं है आपकी कि गाड़ी आपकी इस वाली कंडीशन सेंट्रल लॉकिंग वाली गाड़ी में कि चाबी आपकी अंदर छूट जाए और गाड़ी लॉक हो जाए और आप परेशान होते रहें। सो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वैसे एक राज की बात मैं बताता हूँ कि मुझे खुद को नहीं पता था कि <laughs> ये गाड़ी गाड़ी में मतलब चाबी रह पाएगी या नहीं रह पाएगी, अगर लॉक हो गई तो क्या होगा। सो मैं एक <laughs> जो की है अपनी एक्स्ट्रा जो कार के साथ आई थी वो लेकर के आया था, और एक की आपके सामने मैंने गाड़ी के अंदर छोड़ी थी जो कि ये पड़ी हुई है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये रही। सो भाई कैसा लगा वीडियो, उम्मीद है काफ़ी अच्छा लगा होगा। लाइक तो फटाफट से कर ही दीजिए और साथ ही साथ चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मैं आप लोगों के लिए कार बाइक से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियोस डेली लाता रहता हूँ। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core.